Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan stray vacancy round में अभी भी seat vacant है, यानी कि stray vacancy round 11 अप्रैल 22 को कंडक्ट होना है। तो इसमें एक government फ्री seat यानी कि झालावाड़ में यूआरजी की एक seat बची हुई है अभी। इसके बाद में पाली मैनेजमेंट में एक seat यूआरजी की बची हुई है। यूआरजी मतलब अनरिजर्व गर्ल्स कैंडिडेट, उसके लिए seat बची हुई है। उसमें सभी कैटेगरी के कैंडिडेट, गर्ल्स कैंडिडेट आ सकते हैं, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सारे। और इसमें यूआरजी में सभी कैंडिडेट आ सकते हैं, गर्ल्स कैंडिडेट झालावाड़ के लिए जो seat बची है। इसके अलावा आरयूएचएस में एक एनआरआई की यूआरबी की seat भी बची हुई है। इसमें एनआरआई कैंडिडेट नहीं होने की स्थिति में ये मैनेजमेंट में seat कन्वर्ट करके अलॉट की जाएगी, यानी कि जो सात लाख बीस हजार की fees की जो seat है वो अभी भी बची हुई है। तो यूआरबी कैटेगरी में सभी कैंडिडेट, सभी कैटेगरी के कैंडिडेट इसके लिए एप्लीकेबल हैं। इसके बाद में आरयूएचएस डेंटल में एसडी, एसटी बॉय की एक seat बची हुई है। तो ये इस प्रकार से चार seat अभी भी government medical college में बची हुई हैं। government medical और डेंटल कॉलेज में तीन government medical college में है और एक आरयूएचएस डेंटल कॉलेज में है एसडीबी, एसटीबी की seat. तो इस प्रकार से ये चार seat अभी भी government की बची हुई हैं इसमें। इसके अलावा जो private कॉलेजेज हैं उसके अंदर भी 55 seats vacant हैं अभी भी, जिनका जो seat फिलिंग का प्रोसेस है वो खुद ही private medical college करेंगे stray vacancy round के लिए। बाकी जो government कॉलेज हैं और private डेंटल कॉलेज हैं, government डेंटल कॉलेज है, उसका जो seat फिलिंग का प्रोसेस है वो counseling अथॉरिटी द्वारा करवाया जाएगा। यानी कि ओनली जो private medical college हैं उनका stray vacancy round खुद private कॉलेज द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाएगा। इसमें अभी 680 seats डेंटल private की बची हुई हैं। तो ये तो seat मैट्रिक्स की सिचुएशन थी जो मैंने आपको बताई है। अब एक बार इसका stray vacancy round का शेड्यूल देख लेते हैं। तो जो counseling अथॉरिटी द्वारा जो counseling करवाई जाएगी वो इसका जो शेड्यूल है वो 11 अप्रैल 22 को आरयूएचएस डेंटल में प्रेजेंट होना है। जैसे पहले राउंड कंडक्ट हुए हैं उसी प्रकार से ये राउंड भी कंडक्ट होगा।
seat vacant के अकॉर्डिंग ऑफलाइन मोड पर seat अलॉट की जाएगी। जो private कॉलेजें हैं उनका 12 अप्रैल 22 को है और ये कंसर्न private कॉलेज द्वारा ये stray vacancy round कंडक्ट करवाया जाएगा। तो अगर आप private में admission लेना चाहते हैं तो फिर कंसर्न private medical college से आप एक बार संपर्क कर लें, उनके फ़ोन नंबर पर बात कर लें, आपको गूगल पर ये मिल जाएगा, वहाँ कॉन्टैक्ट में उनके नंबर मिल जाएंगे कॉलेज के, तो वहाँ पर सर्च करके एक बार बात कर लें। अगर government में admission लेना चाहते हैं stray vacancy round में, vacant seat का मैंने आपको बता दिया है, तो ये आप 11 अप्रैल 22 को प्रेजेंट रह सकते हैं RUHS डेंटल में। तो इस प्रकार से शेड्यूल था Rajasthan के stray vacancy round का। बाकी अपडेट जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।